रविशंकर प्रसाद ने कहा कि ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि कांग्रेस पार्टी के द्वारा सर्जिकल स्ट्राइक पर बार बार सवाल खड़े किए जाते हैं। Digvijay Singh वही हैं जिन्होंने बाटला हाउस एनकाउंटर पर सवाल खड़े किए थे। हमारे संवाददाता हिमांशु मिश्रा ने रविशंकर प्रसाद से खास बातचीत की।
हमारे साथ है बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता रविशंकर प्रसाद। रवि जी, Digvijay Singh वो ये कह रहे हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत दे दीजिए। वो पुलवामा पे सवाल उठा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अभी तक पुलवामा की रिपोर्ट जो है वो टेबल नहीं की गई है, एयर स्ट्राइक के सबूत मांग रहे हो।
rahul gandhi, आपकी पार्टी को हो क्या गया है? आपकी पार्टी ने देश पर राज किया है ना? सेना की शहादत का सबूत नहीं मांगते rahul gandhi, देश उनके शौर्य को सलाम करता है, सैल्यूट करता है। और जो सबूत मांग रहे हैं तो संसद में बताया जाए तो क्या किया जाए? सब खोल के रख दें और पाकिस्तान में आतंकवादियों के आकाओं को सब मालूम हो जाए कि भारत अपनी सामरिक सुरक्षा कैसे करता है। जबकि चाहे वो बालाकोट की घटना हो, चाहे वो उरी का स्ट्राइक हो, सर्जिकल स्ट्राइक, पूरी दुनिया में भारत की सेना के शौर्य और स्ट्रैटेजी की तारीफ हो रही है। तो rahul gandhi से उम्मीद क्या किया जाए? गलवान पर सेना के बारे में बड़े ही अपमानजनक शब्दों का प्रयोग किसने किया था कि भारतीय सेना पिट गई वहां पर? ये हैं कौन मिस्टर Digvijay Singh? बाटला हाउस पर सवाल, ओसामा जी, जाकिर नायक शांति के दूत, पहले भी सर्जिकल स्ट्राइक, rahul gandhi ने सबूत मांगा था उन्नीस के चुनाव में, तो आप सब देखा है आपने। लेकिन भारत को कमजोर करने की ये आपकी बार-बार प्रक्रिया कब तक चलेगी rahul gandhi? फिर rahul gandhi आपसे एक बात कहनी है, देश के लिए जीते तो हम सभी हैं, देश के लिए मरते कौन है? सेना और हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवान ऑफिसर्स, ताकि हम सुरक्षित रहें। क्या उनके बारे में हम कुछ अच्छे शब्द नहीं बोल सकते? हमेशा आप उनको कमजोर करेंगे? ये बहुत गलत है, मैं इसकी भर्त्सना करता हूं।
लेकिन दूसरी तरफ Jairam Ramesh हैं। कल हमारे एक संवाददाता जम्मू में जब Digvijay Singh से यही सवाल पूछ रहे थे तो Jairam Ramesh ने आके डिस्टर्ब किया और उन्होंने कहा कि डाइवर्ट मत कीजिए इशू।
हमने सुना है कि aaj Tak के पत्रकार को काफी धक्का दिया गया, तो ये लोग हमसे बड़े सवाल करते हैं कि लोकतांत्रिक मूल्यों का हम सम्मान नहीं करते मोदी जी की सरकार। आप क्या कर रहे हैं? यही है आपके सही में मूल्य। उनसे बुलवा दो, फिर एक डिनाई कर दो, फिर वो दोबारा ट्वीट करें और ये विषय चलता रहे। मैं आपसे,
लेकिन Jairam Ramesh ये भी कह रहे हैं कि जो भी बयान Digvijay Singh ने दिया है सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर, एयर स्ट्राइक को लेकर, पुलवामा को लेकर, वो उनके निजी बयान है, पार्टी से उसका कोई लेना देना नहीं।
कोई छोटे नेता हैं क्या हिमांशु? महामंत्री रहे हैं, दस साल मुख्यमंत्री रहे हैं ना, वहां से चल रहे हैं ना, हैं? कन्याकुमारी से rahul gandhi के साथ।
bharat jodo yatra के संयोजक ही वो हैं।
तो भारत जोड़ो है कि भारत तोड़ो यात्रा है?